Hello everyone and welcome again to sci-co lab stand की Chapter-Wise सीरीज में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने टेंथ की physics को स्टार्ट किया था, जिसमें हमने पहला चैप्टर जिसका नाम था लाइट उसे स्टार्ट किया था, जिसमें हमने spherical mirror, plane mirror इन सब के बारे में देख लिया था, कॉनकेव mirror और कॉन्वेक्स mirror द्वारा बनने वाले इमेज की प्रॉपर्टी को देख लिया था, उनकी पोजीशन को देख लिया था। ओके, इतना सब कुछ हो गया था। अब आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम देखेंगे यूजेस ऑफ कॉनकेव mirror और कॉन्वेक्स mirror. ओके, और उसके साथ मैं आपको mirror का फॉर्मूला बताऊंगा और उस पर हम न्यूमेरिकल करेंगे और साथ में हम चिन्ह परिपाटी को भी देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। हमारा पहला टॉपिक है यूजेस ऑफ कॉनकेव mirror. ठीक, अवतल दर्पण के उपयोग। ठीक है, बहुत पूछा जाता है एग्जाम में दोनों के उपयोग। ओके, तो देखिए, तो सबसे पहले देखते हैं अवतल दर्पण के उपयोग। तो देखिए, पहला उपयोग है यूजेस इन टॉर्च। जो टॉर्च होती है ना, टॉर्च के आगे अवतल दर्पण को लगाया जाता है। देखिए, टॉर्च इस प्रकार की होती है कुछ। ओके, ये आगे इसका ये होता है और जो ये यहाँ पे लगाते हैं बल्ब तो यहाँ पे होता है ना, और एक ऐसा होता है चमकीला सा, देखा होगा आपने, ये चमकीला सा, जिससे लाइट रिफ्लेक्ट होती है, यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होके इधर को जाती है। ओके, तो ये जो चमकीला सा है ये क्या है, अवतल दर्पण है। ओके, ये जो टॉर्च के अंदर जहाँ पे यहाँ पे बल्ब लगाते हैं। ओके, तो ये किसका बना होता है, अवतल दर्पण का बना होता है, यानी कॉनकेव mirror का बना होता है। वाहनों की हेडलाइट में भी लगाते हैं, वही वाहनों की हेडलाइट में भी जो ऐसे करके होता है, यहाँ पे लाइट लगी होती है ताकि क्या हो, एक जगह फोकस करे ये। ओके, एक जगह फोकस करने का मतलब क्या है, अगर ये लाइट फैलेगी तो ये ज़्यादा दूर तक ट्रैवल नहीं कर पाएगी लाइट, और अगर हम इस लाइट को एक बीम बना दें, यानी पतली बीम बना दें, तो ये ज़्यादा दूर तक ट्रैवल कर सकती है। इसलिए हम यहाँ पे क्या लगाते हैं, एक mirror लगाते हैं। ओके, कौन सा mirror लगाते हैं, कॉनकेव mirror. ओके, तो टॉर्च में और वाहनों की हेडलाइट में लगाते हैं हम कौन सा, concave mirror. Okay, next use है इसका सोलर डिवाइस। सोलर डिवाइस जैसे कि सोलर कुकर। सोलर कुकर में भी हम किसका उपयोग करते हैं, कॉनकेव mirror का उपयोग करते हैं। ओके, क्यों, क्योंकि वहाँ ऐसे टाइप का होता है, बीच में यहाँ पे खाना बनाने वाला वो रखते हैं कुकर, यहाँ से लाइट आती है, सारी रेज इसके ऊपर पड़ती है ऊपर से आके टकरा के। ओके, तो एक जगह फोकस करने के लिए हम कौन सा लगाएंगे, कॉनकेव mirror, इसलिए यहाँ पे कॉनकेव mirror का यूज होता है। Next, used in shaving mirror. So दाढ़ी बनाने का जो शीशा होता है वो भी क्या होता है, कॉनकेव mirror का होता है। ठीक, नेक्स्ट है डेंटिस्ट टू सी कैविटी। जो डॉक्टर होते हैं, दांत के डॉक्टर, वो कैविटी को देखने के लिए, जैसे दांत खराब हो जाता है तो उसके अंदर कैविटी हो जाती है, तो उसको देखने के लिए कौन सा mirror यूज़ करते हैं, तो कॉनकेव mirror. ओके, अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। तो ये सारे हो गए इसके मेजर यूजेस। ओके, अब हम देखते हैं कॉन्वेक्स mirror यानी कि उत्तल दर्पण के उपयोग। पहला उपयोग देखिए क्या है, it is use as rear view mirror in vehicle. जो गाड़ी होती है, गाड़ी के जो साइड में लाइट लगी रहती है जिससे हम पीछे की गाड़ियों को देखते हैं, वो किसका बना होता है, तो होता है कॉन्वेक्स mirror का बना होता है। ऐसा क्यों, उसका क्यों बनाते हैं, क्योंकि जो कॉन्वेक्स mirror है, उत्तल दर्पण, वो क्या करता है, बड़ी चीज़ को छोटा करके दिखाता है। ओके, तो पीछे एक पूरा ट्रक आ रहा होता है और उसका इमेज बना देता है वो। ओके, इतने से भी, इसलिए हम क्या लगाते हैं, कॉन्वेक्स, ताकि पीछे का पूरा व्यू देख सके हम छोटे से mirror पे। ओके, तो ये हो गया।
ठीक है, हेडलाइट में तो लगा रहे हैं अवतल, लेकिन पीछे देखने के लिए जो साइड में Mirror लगाते हैं वो वो बनता है हमारा उत्तल का, ठीक। नेक्स्ट है दुकानों में सिक्योरिटी Mirror के रूप में, दुकानों में जो सिक्योरिटी Mirror होता है, ऐसे आ, रोडों पे भी देखा होगा आपने, यहाँ पे मैं फोटो लगा देता हूँ, जो ये आप देख रहे हैं यही है सिक्योरिटी Mirror. इसमें भी कौन सा दर्पण यूज हुआ है, तो उत्तल दर्पण यूज हुआ है। ओके, ये भी उत्तल दर्पण का उपयोग है। ओके, तो ये तो हो गई यूजेस। यूजेस पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इसको आपको ढंग से अच्छे से तैयार कर लेना है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा mirror formula, दर्पण सूत्र। तो दर्पण सूत्र देखिए क्या होता है, one by F is equal to one by U plus one by V. अब देखिए जो दर्पण है, दर्पण में यहाँ बीच में क्या होता है प्लस, और आगे हम Lens पढ़ेंगे तो Lens में यहाँ पे माइनस आ जाएगा, बाकी सेम फॉर्मूला होता है, ठीक है, बस यहाँ साइन चेंज हो जाते हैं। तो दर्पण में बीच में क्या आता है, पॉजिटिव का साइन आता है, प्लस आता है, ठीक। अब मैं इनके बारे में बता देता हूँ आपको, ये जो जो लिखे हुए हैं यहाँ पे। स्मॉल एफ क्या है यहाँ पे, ये focal length, okay, focal length हमने पीछे देख लिया था। ओके, यू क्या है, यू है दर्पण से वस्तु की दूरी, ठीक है, ऑब्जेक्ट की दूरी फ्रॉम Mirror, ठीक है, distance of object from mirror, ये हो गया यू। और वी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है, इमेज की डिस्टेंस को वी से करेंगे और यू क्या होता है, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को Mirror से। ओके, तो ये हो गया, इसको अभी यूज करेंगे हम न्यूमेरिकल में। अब आगे देखिए लीनियर magnification, रेखीय आवर्धन। रेखीय आवर्धन क्या होता है, देखिए पूछा जा रहा है आजकल एग्जाम में। लीनियर magnification क्या होता है, इससे हम बता सकते हैं कि वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो वस्तु से छोटा है, बड़ा है, कैसा है, सीधा बना है या उल्टा बना है, ये सब बता सकते हैं हम लीनियर magnification से। ओके, तो इसका आप सूत्र आपको पता होना चाहिए। लीनियर magnification को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। ओके, और स्मॉल एम बराबर क्या होता है, H dash upon H is equal to minus V by U, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए इसमें बताता हूँ क्या क्या है। एच डैश क्या है, इमेज की हाइट, किसका, प्रतिबिंब की हाइट है, अपॉन किसका हाइट, वस्तु का हाइट, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट का हाइट और ये क्या है, इमेज का हाइट, ठीक है, बराबर माइनस वी, ये माइनस है यहाँ पे, ठीक है, Lens में प्लस हो जाता है वहीं पे, तो ये भी ध्यान रखना है, यहाँ पे ये माइनस है। तो वी किसका था, प्रतिबिंब की दूरी, और यू क्या है, ऑब्जेक्ट की दूरी। ओके, तो m बराबर एच डैश अपॉन एच ये भी होता है, या फिर m बराबर हम लिख सकते हैं minus V by U. According to numerical, जैसा क्वेश्चन पूछेगा उसमें हम लगा देंगे सूत्र, ठीक है। अगर वी यू दे रखा होगा तो ऐसे निकालेंगे, और एच डैश और एच दे रखा होगा तो ऐसे निकालेंगे। ओके, तो ये हो गया लीनियर magnification, ठीक। अब एच डैश मैंने क्या बोला आपको कि इमेज की हाइट है, और एच क्या है, वस्तु की हाइट, एच क्या है, वस्तु की हाइट, ठीक। तो अगर एच डैश बराबर एच है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो वस्तु की हाइट है और जो इमेज बना है उन दोनों की हाइट क्या है, बराबर है, जो किसमें होता है, समतल दर्पण में होता है, ठीक है, पीछे पढ़ा था हमने। तो अगर ऐसा है तो magnification कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। एक क्यों हो जाएगा, एच डैश और एच ये कट जाएगा ना, अगर दोनों बराबर जैसे पाँच है तो पाँच ये भी होगा, तो पाँच पाँच कट जाएगा तो एक आ जाएगा, तो magnification कितना आ जाएगा, वन। और ये किस, ये केस किस में होता है, समतल दर्पण में, यानी प्लेन Mirror में होता है। तो समतल दर्पण का आवर्धन सदैव प्लस वन होता है, प्लस वन।
ओके, प्लस वन होता है। ओके, यहाँ पे प्लस का जो साइन है, प्लस का साइन क्या डिनोट करता है? प्लस का साइन डिनोट करता है आभासी को। अगर प्लस का साइन लगा है, ठीक है, आवर्धन में अगर प्लस का साइन लगा, जैसे कि इसका समतल दर्पण का आवर्धन होता है प्लस वन, ओके, तो वन का मतलब क्या हुआ? वन का मतलब हो गया कि बराबर है, इमेज की हाइट और वस्तु की हाइट दोनों बराबर है। और प्लस लगा है, प्लस का मतलब क्या है कि ये वर्चुअल इमेज बना है। ओके, अगर यहाँ पे माइनस लगा होता तो क्या होता है, रियल इमेज बना होता, लेकिन यहाँ पे प्लस लगा तो वर्चुअल यानी कि आभासी इमेज बना है। ओके, और जब आभासी इमेज बनता है तो कैसा होता है, वो सीधा होता है। ओके, तो प्लस का मतलब यहाँ पे ये होता है, ठीक। अब दूसरी कंडीशन देखिए, यदि एच डैश बड़ा है एच से, यानी कि प्रतिबिंब की हाइट, इमेज की हाइट वस्तु से बड़ी है, तब क्या होगा? तब जाहिर सी बात है जो magnification है वो एक से ज़्यादा होगा। magnification क्या होगा? एक से ज़्यादा होगा, ठीक। magnification एक से ज़्यादा होगा, magnification एक से, देखिए कैसे होगा, एच डैश अपॉन एच होता है। अब मैंने बोला कि ये ज़्यादा है तो इसको जैसे ज़्यादा ले लिया हमने, दस ले लिया, और ये इससे कम होगा, पाँच ले लेते चलिए, तो इसे काटेंगे तो कितना हो जाएगा, दो बार, एक से ज़्यादा ये। ओके, चाहे कितने भी ले लीजिए, दस बटे नौ ले लेते हैं, मतलब ऊपर ज़्यादा होना चाहिए, तो ज़्यादा तो इसे काटेंगे तो कितना आएगा, एक बार में तो जाएगा वन पॉइंट वन आएगा, यानी कि ये वन से तो ज़्यादा ही है। ओके, तो वन से ज़्यादा हो गया magnification, यानी कि वस्तु का प्रतिबिंब क्या है, बड़ा है वस्तु से। ओके, और थर्ड कंडीशन क्या है, जब एच डैश छोटा है एच से, यानी कि जो प्रतिबिंब है उसका आकार वस्तु के आकार से छोटा है, वस्तु के आकार से छोटा है, तब क्या होगा, जो magnification है वो एक से कम होगा। ओके, अभी इनका यूज लेंगे हम, न्यूमेरिकल में यूज लेंगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके, ये तो हो गया magnification. अब आते हैं हम sign convention for concave mirror, यानी कि चिन्ह परिपाटी देखते हैं अवतल दर्पण के लिए। अवतल दर्पण के लिए चिन्ह परिपाटी, साइन कन्वेंशन। तो देखिए ये है अवतल दर्पण और ये क्या है, principal axis. Okay, principal axis है। यहाँ पे होता है फोकस, यहाँ पे होता है पी यानी कि ध्रुव होता है, और सी इधर होता है, ठीक है। ये सब आप पीछे देख चुके हो, ठीक। तो चिन्ह परिपाटी यानी कि साइन देखेंगे, साइन किधर प्लस किधर माइनस होता है। तो आपने पढ़ा होगा ज्योमेट्री में थोड़ा सा, तो ये तो पता ही होगा कि ये एक्स, एक्स एक्सिस से होता है। Okay, X dash, X X dash, ये क्या हो गया, एक्स एक्सिस, और ये क्या होता है, वाई एक्सिस, ठीक है। ये खड़ी वाली लाइन है वाई एक्सिस और ये है एक्स एक्सिस, ठीक है, अक्ष बोलते हैं। तो देखिए ये वाली जो डिस्टेंस होती है, ये जो मैं ये गाढ़ा कर रहा हूँ, ये क्या होता है, पॉजिटिव होता है। फिर ये वाली जो डिस्टेंस होती है, ये, ये भी क्या होती है, पॉजिटिव होती है। और जब नीचे जाएंगे तब नेगेटिव हो जाएगा, और जब इधर जाएंगे तब भी, भी नेगेटिव हो जाएगा। ओके, तो ये आपको बेसिक पता होगा, ठीक है। नहीं पता है तो यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। इधर क्या होता है पॉजिटिव, ऊपर क्या होता है पॉजिटिव, नीचे नेगेटिव और इस साइड नेगेटिव। ओके, ठीक है, ये बन गया हमारा अवतल दर्पण। अवतल दर्पण के ऊपर जितनी भी दूरियां लेंगे हम, क्या होगा, वो पॉजिटिव होगा। अवतल दर्पण के नीचे यानी ये यहाँ पे क्या है, पी है, ठीक है, पोल से नीचे जितना भी जाएंगे दूरी वो क्या होगा, नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा। इधर जाएंगे हम, अगर राइट साइड में जाएंगे, ठीक है, यानी कि दर्पण के पीछे जाएंगे, अगर दर्पण के पीछे, ये दर्पण का आगे हुआ, ठीक है, दर्पण के पीछे जाएंगे तो पॉजिटिव और दर्पण के आगे आएंगे तो नेगेटिव, ठीक है, ओके। अब यहाँ से एक चीज़ और दिख रहा है आपको कि फोकस इधर है, दर्पण के आगे है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि फोकस क्या होगा, हमेशा नेगेटिव होगा। तो एक पॉइंट यहाँ से हमने क्या देखा कि जो अवतल दर्पण है उसका जो फोकस है हमेशा क्या होगा, नेगेटिव होगा, हमेशा क्या होगा, नेगेटिव होगा फोकस, ठीक है, पहला चीज, ओके। अब देखिए इसमें कुछ चीज़ें बताता हूँ मैं। यू को हमेशा नेगेटिव में लेंगे हम, यू यानी कि वस्तु की दूरी हमेशा नेगेटिव, क्यों, क्योंकि वस्तु को तो हमेशा दर्पण के सामने ही रखेंगे, इधर ही रखेंगे वस्तु को, इधर तो रखेंगे नहीं क्योंकि इधर रिफ्लेक्शन होगा ही नहीं, रिफ्लेक्शन जिधर होगा उधर ही तो रखेंगे, तो यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे, तो इधर की सारी दूरियां क्या थी, नेगेटिव में। तो यू हमेशा हमेशा आंख बंद करके आपको नेगेटिव लेना है यू। अवतल दर्पण के लिए फोकस क्या होगा, नेगेटिव होगा, देख लिया क्यों होगा, क्योंकि इधर है फोकस और इधर क्या आती है सारी दूरियां नेगेटिव है, तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी, हमेशा नेगेटिव, ओके ओके। अगर एच डैश नेगेटिव होगा, एच डैश यानी कि वस्तु का यानी कि प्रतिबिंब की ऊंचाई अगर नेगेटिव हुई, प्रतिबिंब की ऊंचाई नेगेटिव हुई, हुई उसका मतलब क्या हुआ कि प्रतिबिंब ऐसे बनेगी तभी तो नेगेटिव होगा। यहाँ देखिए नीचे की साइड जाएगा तभी तो, तभी तो नेगेटिव होगा, अगर ऐसे बनेगा तब तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो इसलिए जब नीचे बनेगा तब क्या होगा, वो नेगेटिव होगा, और तब क्या बनेगा, वो उल्टा बनेगा, ठीक। और जब उल्टा बनता है तो कैसा होता है, कैसा होता है, वाओ, ठीक है, यानी कि उल्टा बनता है तो कैसा होता है, वास्तविक होता है, ठीक। तो अगर एच डैश नेगेटिव है तो इमेज कैसा बनेगा, रियल बनेगा, ठीक है। समझ में आया, नहीं आया समझ में, फिर से बताता हूँ। एच डैश, एच डैश क्या होता है, इमेज की हाइट होती है, ठीक है, इमेज की हाइट होती है। मैंने क्या बोला कि अगर ऊपर ऐसे, ऊपर की सारी दूरियां क्या है पॉजिटिव में, नीचे की सारी दूरियां क्या है नेगेटिव में। आप देखिए अगर कोई इमेज ऐसे बनेगा, खड़े में बनेगा तो क्या होगा, वो पॉजिटिव होगा क्योंकि ये ऊपर बना है। अगर कोई इमेज ऐसे नीचे की साइड बनेगा तो क्या होगा, वो नेगेटिव में होगा। तो यही है कि अगर H dash, H dash negative हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ, वो ऐसे में बना होगा, ओके, ऐसे में बना होगा, वो नीचे में उल्टा बना होगा, उल्टा ही तो बनेगा ऐसे। अब इससे पहले हम देख, देख के आ चुके हैं वाउ, वाउ से याद करा था हमने कि अगर उल्टा बनेगा तो इमेज कैसा होता है, वास्तविक होता है, ठीक है। अब समझ में आ गया कि एच डैश अगर नेगेटिव होगा तो इमेज कैसा होगा, रियल होगा, ओके। और इसका उल्टा जब एच डैश पॉजिटिव होगा तो कैसा होगा, वर्चुअल यानी कि आभासी होगा, ओके, समझ में आ गया।
ये तो हो गया एच डैश। अब वी और एम के फॉर्म में देखते हैं, ठीक। यदि वी और एम पॉजिटिव है, ठीक, अगर वी या एम की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो इमेज कैसा होगा, वर्चुअल और इरेक्ट होगा, ठीक है। वी क्या है हमारा, डिस्टेंस है, किसकी डिस्टेंस है, इमेज की डिस्टेंस है। तो नेगेटिव का, पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ, पॉजिटिव का मतलब होगा इमेज इधर बनेगा, है ना, यही तो है पॉजिटिव कि इमेज इधर बनेगा तभी तो आएगा पॉजिटिव, अगर इधर बनेगा तब आएगा नेगेटिव। डिस्टेंस चाहिए ना मैं, या Mirror से जितनी भी डिस्टेंस है, ये Mirror हो गया, अगर इधर जाएंगे तो पॉजिटिव डिस्टेंस आएगा, यहाँ से इधर जाएंगे तो नेगेटिव डिस्टेंस आएगा। तो अगर पॉजिटिव आ रही है इनकी वैल्यू, we की वैल्यू या फिर एम की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो इमेज है वो वर्चुअल है। वर्चुअल क्यों है भाई, क्योंकि दर्पण के पीछे बन रहा है, दर्पण के पीछे जितने भी इमेज बनती है सब क्या होती है, वर्चुअल। अब अगर वर्चुअल है तो आसी, आसी, अगर आभासी है तो कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, इरेक्ट बनेगा, ठीक है। सारी चीज़ें लिंक हो रखी है, ठीक है। और अगर इसका उल्टा करते हैं, अगर नेगेटिव आ रहा है, वी की वैल्यू या फिर एम की वैल्यू क्या है, नेगेटिव में है, तो इमेज इधर बन रहा होगा, है ना, तभी तो नेगेटिव आ रही है इसकी दूरी। अब इधर आ रहा है, इसका मतलब दर्पण के सामने बन रहा है, दर्पण के सामने जो भी इमेज बनता है वो कैसा होता है, वास्तविक होता है, रियल। और जो रियल होता है वो कैसा होता है, उल्टा होता है, इन्वर्टेड होता है। ओके, समझ में आ गया आपके, ठीक। अगर नहीं आया समझ में तो एक बार और देखिए, समझ में आ जाएगा। ओके, ये तो था हमारा साइन कन्वेंशन, किसके लिए, कॉनकेव Mirror के लिए। अब कॉन्वेक्स Mirror के लिए भी देख लेते हैं, वो समझ में आ गया तो ये भी समझ में आ जाएगा। तो अब देखते हैं उत्तल दर्पण के लिए साइन कन्वेंशन, चिन्ह परिपाटी देखते हैं अब उत्तल दर्पण के लिए। अवतल के लिए देख लिया तो कॉन्वेक्स के लिए देखते हैं, सेम वैसा ही है। ये हो गया आपका उत्तल दर्पण, है ना, अंदर के साइड पॉलिश और बाहर से क्या करवाएंगे, रिफ्लेक्शन करवाएंगे, ठीक है। आपको इतना पता है कि इधर होता है इसका फोकस, इधर नहीं होता है, ये बता दिया था पिछली वीडियो में। तो उत्तल दर्पण का फोकस इधर होता है, सी भी इधर होता है, ठीक है, और पी यहाँ पे होता है, ये सब पता है आपको। सेम चिन्ह परिपाटी तो सेम रहेगी, ऊपर जाएंगे तो पॉजिटिव, नीचे आएंगे तो नेगेटिव, इधर जाएंगे तो नेगेटिव और इधर जाएंगे तो पॉजिटिव, ठीक है। अब एक चीज दिखा आपको यहाँ पे कि जो उत्तल दर्पण है उसका फोकस इस साइड है, इस साइड है, इसका मतलब क्या हुआ कि वो हमेशा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका यहीं से बैठ गया कि अवतल दर्पण का फोकस हमेशा नेगेटिव होता है और उत्तल दर्पण का फोकस हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक, हमेशा। दर्पण की बात हो रही है, Lens में सब बदल जाएगा, ठीक। तो उत्तल दर्पण का फोकस हमेशा पॉजिटिव होता है, ठीक। अब इसमें भी देख लेते हैं। अच्छा, आप दिमाग में सोचिए कि वस्तु को हम किधर रखेंगे, वस्तु को किधर रखेंगे हम, जहां से हमें रिफ्लेक्शन करवाना है वहीं तो रखेंगे। अब रिफ्लेक्शन तो इधर होगा तो यहीं पे तो रखेंगे वस्तु को, यहाँ पे। और ये किस साइड रख दिया हमने, नेगेटिव वाले के साइड रख दिया। तो यू हमेशा क्या होगा, नेगेटिव। इसलिए मैंने बोला था कि चाहे अवतल दर्पण हो चाहे उत्तल दर्पण हो, यू हमेशा नेगेटिव आएगा। इसलिए मैंने बोला कि आंख बंद करके यू को नेगेटिव ले लेना, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, क्योंकि हम हमेशा यू को इधर ही रखेंगे, ठीक है। फोकस क्या होता है, पॉजिटिव होता है, देख लिया हमने। ओके, एच डैश आप देखिए, सेम अगर एच डैश नेगेटिव आया, अगर एच डैश नेगेटिव आया यानी नीचे आया, ऐसे उल्टा बनेगा। अगर एच डैश नेगेटिव बनेगा यानी कि इमेज कैसी बनेगी, उल्टी बनेगी। उल्टी बनेगी इसका मतलब क्या होगा, इमेज वो रियल होगा, वाउ से उल्टा होगा तो कैसा बनेगा, वास्तविक बनेगा, ठीक है। और इसका उल्टा वाइस वर्सा कर दो कि अगर एच डैश पॉजिटिव हुआ तो कैसा बनेगा, वर्चुअल बनेगा, और कैसा होगा, सीधा होगा। ये एच डैश हो गया, ठीक। अब देखिए वी और एम का भी देखिए, वी और एम का भी, वी अगर पॉजिटिव है, वी अगर पॉजिटिव है, वी पॉजिटिव है यहाँ पे, तो इसका मतलब क्या है, इमेज इधर बन रहा है। इमेज किधर बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है। दर्पण के पीछे बन रहा है, इसका मतलब कैसा है, आभासी है। आभासी है इसका मतलब कैसा होगा, सीधा होगा, ठीक। तो अगर पॉजिटिव है तो कैसा बनेगा, वर्चुअल इरेक्ट बनेगा, ठीक। और अगर वी या फिर एम नेगेटिव है, नेगेटिव यानी कि इमेज इधर बन रहा है, इमेज इधर बन रहा है यानी कि दर्पण के सामने बन रहा है, दर्पण के सामने बन रहा है इसका मतलब रियल है, रियल है इसका मतलब क्या है, वो उल्टा है, यानी ऐसे बनेगा, ठीक। तो अगर नेगेटिव साइन है तो कैसे बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा, ओके। ये तो होगी किताबी लैंग्वेज, लेकिन आप थोड़ा सा दिमाग अपना चलाइए, आगे लेके जाइए, एक स्टेप आगे दिमाग को। हमने पीछे क्या पढ़ा था जब हम देख रहे थे नेचर, जब उत्तल दर्पण, ओके, कॉन्वेक्स मिरर द्वारा हम वो देख रहे थे इमेज कैसे बनता है, तो उसमें हमने देखा था दो ही कंडीशन है, दो ही कंडीशन थी उसमें, एक इन्फिनिटी पे रख रहे थे और एक इन्फिनिटी और पी के बीच में रख रहे थे। तो हमने वहाँ पे पाया था कि दोनों कंडीशन में, दोनों कंडीशन में इमेज कैसा बन रहा था, आभासी और सीधा बन रहा था, ठीक है, बन रहा था ना, आभासी और सीधा बन रहा था। इसका मतलब क्या हुआ कि आभासी और सीधा बन रहा है तो ये वाला कंडीशन तो हो ही नहीं सकता कभी भी, यानी एच डैश की वैल्यू उत्तल दर्पण में कभी भी नेगेटिव नहीं आ सकती है। समझ में आ गया क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि उत्तल दर्पण दो ही कंडीशन में इमेज बनाता है और दोनों कंडीशन में इमेज कैसा होता है, सीधा होता है और कैसा होता है, वर्चुअल होता है, ओके, सीधा और वर्चुअल होता है, ठीक। तो एच डैश की वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है उत्तल दर्पण में, ओके। और फिर सेम चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई करेंगे वी और एम में। वी और एम में क्या कि इमेज कैसा बनता है, हमेशा वर्चुअल बनता है और सीधा बनता है, तो वी की वैल्यू भी कभी भी नेगेटिव नहीं आ सकती है, वी की वैल्यू भी नेगेटिव नहीं आएगी और एम की वैल्यू भी नेगेटिव नहीं आ सकती है उत्तल दर्पण में, ओके, ठीक। तो ये याद रखना है कि एम और वी, यहाँ पे वी वी, एम और वी सदैव पॉजिटिव आएगा, किसमें, उत्तल दर्पण में। क्यों? क्योंकि हमने देखा था कि दो ही कंडीशन होता है और दोनों कंडीशन में इमेज कैसा बनता है, सीधा और आभासी बनता है, सीधा और आभासी बनता है, ओके, वर्चुअल और इरेक्ट बनता है, ठीक है। तो यही बोला था मैंने थोड़ा सा दिमाग लगाने के लिए, ठीक। अगर दिमाग लगा दिया होगा आपने तो ये घुस गया होगा दिमाग में, ठीक है। और ये सब कहाँ पे हेल्प करेगी, अभी जब न्यूमेरिकल करेंगे ना तब। और अगर आपको लग रहा होगा कि यहाँ से न्यूमेरिकल नहीं आ रहा है तो आप पिछले एग्जाम उठा के देख लिए, ठीक है। फॉरेस्टर के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आए थे यहाँ से, ओके। तो न्यूमेरिकल के लिए तैयारी, और फ्री के नंबर है न्यूमेरिकल में, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, तीस सेकेंड, तीस सेकेंड में आपका आंसर आ जाएगा, ओके।
ओके, तो ये हो गया चिन्ह परिपाटी। अब आगे देखते हैं, अब दो तीन न्यूमेरिकल कर लेते हैं जिससे कि ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, और मैं आपको एग्जाम अप्रोच बताऊंगा कि अगर आपके एग्जाम में ऐसे न्यूमेरिकल भिड़ जाएंगे तो आपको कैसे सॉल्व करना है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, a concave mirror produce three time magnified real image of object placed at 10 centimeter in front of it, where is the image located? Okay, Hindi medium में मैं इसको ट्रांसलेट कर देता हूँ कि एक अवतल दर्पण तीन गुना ज़्यादा आवर्धित इमेज बना रहा है जो कि दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। तो हमसे पूछा गया है कि जो बनने वाला इमेज है, बनने वाला प्रतिबिंब है, उसकी दूरी क्या है और उसकी प्रकृति क्या है, ये पूछा गया है। ओके, इस यहाँ तो खैर लोकेशन पूछ रखा है, लेकिन मैं आपसे पूछूंगा उसका नेचर क्या है, मतलब सीधा है, उल्टा है, बड़ा है, छोटा है, कैसा है, ठीक है, ये भी बताना है। ओके, सबसे पहले देखिए क्या करें, क्वेश्चन को समझिए, ठीक है, क्वेश्चन को एक दो बार पढ़ना है आपको और वहाँ से डेटा को एक्सट्रैक्ट करना है, बाहर निकालना है डेटा को, ठीक। तो देखिए डेटा को बाहर निकालते हैं, हमें क्या दे रखा है कि magnification दे रखा है। magnification दे दिया उसने कि तीन गुना ज़्यादा है, यानी कि एम की वैल्यू दे दिया गया है तीन। ओके, और वस्तु को कहाँ पे रखा गया है, दस सेंटीमीटर की दूरी पे, तो यू, यू दे दिया दस। मैंने क्या बोला था कि जो यू है उसे तो आंख बंद करके के नेगेटिव लेना है, तो यू ले लिया दस। हमें बताना है कि वस्तु कहाँ पे लोकेटेड है, यानी कि वी बताना है, वी की वैल्यू बताना है। ओके, तो जब आप इतना कुछ कर लोगे तो आपको देखना है कि आपको कोई ऐसा फॉर्मूला पता है जिसमें सब हो। तो आपको पता है magnification का m is equal to minus V by U, ये पता है। अगर आप, अगर आप इस फॉर्मूले में इनकी वैल्यू रख दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो देखिए इसी में रखते हैं वैल्यू को। अच्छा एक चीज़ सोचिए यहाँ पे कि जो ये कॉनकेव Mirror लिखा हुआ है, क्या यहाँ पे कॉन्वेक्स Mirror लिखा जा सकता है? बाकी क्वेश्चन वैसे ही रखना है, बस यहाँ पे कॉनकेव की जगह मैं कॉन्वेक्स लिख सकता हूँ, हाँ या ना? ओके, तो, तो देखिए यहाँ पे हम कॉन्वेक्स नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं? क्योंकि जो इमेज बन रहा है वो कैसा बन रहा है, रियल इमेज बन रहा है। ओके, और हमने ये पढ़ लिया है कि कॉन्वेक्स Mirror में रियल इमेज नहीं बनता है, तो यहाँ पे कॉन्वेक्स नहीं आ सकता, ठीक है। तो ऐसे आप रटना नहीं है सारी चीज़ों को, आपको समझना है, उसको समझोगे तो ईजिली कर पाओगे। ओके, और देखिए m की वैल्यू कितनी दे रखी, तीन। अब ये प्लस होगा कि माइनस, क्योंकि यहाँ तो साइन भी आता है। तो हमने देखा कि रियल इमेज, और रियल इमेज कब बनता है जब m की वैल्यू कैसी होती है, नेगेटिव। ओके, तो फॉर्मूले, फॉर्मूले में रखते हैं, यानी कि m is equal to minus V by U में। ओके, m की जगह कितना रखेंगे, माइनस तीन, माइनस we तो ऐसे रहेगा क्योंकि निकालना है। U की जगह कितना रखना है, माइनस दस, इस माइनस से ये माइनस कट गया, ये इधर चल जाएगा तो कितना आएगा, v की वैल्यू आ जाएगी माइनस तीस। V की वैल्यू क्या आ गई, माइनस तीस। ओके, v की वैल्यू माइनस तीस आई, यानी कि इमेज किधर बना हुआ, ये था अवतल दर्पण था। ओके, वस्तु को हमने यहाँ रखा और v की वैल्यू कितनी आई, माइनस में। माइनस में कब आएगी, जब इधर बनेगी इमेज, तो इमेज भी इधर ही बनी है। और ये दस सेंटीमीटर की दूरी पे था और ये तीस सेंटीमीटर, इसलिए इससे पीछे बना है, इससे पीछे बना है। और बड़ा बना है, बड़ा कैसे बना है, क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है तीन गुना ज़्यादा आवर्धित, तीन गुना ज़्यादा मैग्नीफाइड है, ये क्वेश्चन में दे रखा था। तो इमेज कैसा बना, बड़ा बना, किस साइड बना, दर्पण के सामने बना, इसलिए रियल है। और रियल है तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। ये सीधा बना दिया मैंने, यहाँ पे कैसा, कैसा बनेगा, ये उल्टा बनेगा। ओके, ये हमने बता दिया पोजीशन उसका।
ओके, कुछ चीज़ें आपको नोट करनी है जो मैं बता रहा हूँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसका यूज़ ले सकते हैं एग्जाम में और क्वेश्चन को ईजिली कर सकते हैं, ये एक ट्रिक की तरह ले सकते हो। देखिए यदि एम की वैल्यू पॉजिटिव है और एक से छोटी है, एक तो पॉजिटिव होनी चाहिए और एक से छोटी होनी चाहिए, तो आप बता सकते हो कि वो जो Mirror है, वो जो दर्पण वो कौन सा है, उत्तल दर्पण होगा वो। ओके, कॉन्वेक्स Mirror होगा यदि एम की वैल्यू पॉजिटिव और एक से छोटी है, ठीक, पहला कंडीशन। दूसरा देखिए, दूसरा है कि एम की वैल्यू पॉजिटिव है पर वो एक से बड़ी है, एक से बड़ी है, तो वो कौन सा दर्पण होगा, वो होगा अवतल दर्पण। तब क्या होगा, वो अवतल दर्पण। और थर्ड देखिए कि एम की वैल्यू अगर नेगेटिव है तब तो वो होगा ही अवतली दर्पण होगा, क्योंकि उत्तल में कभी भी एम की वैल्यू नेगेटिव हो नहीं सकती है। ओके, तो ये भी आपको ध्यान रखना है तीनों। ओके, उत्तल दर्पण में कभी भी एम की वैल्यू नेगेटिव नहीं होती, पीछे भी देख लिया था। आगे देखिए, अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है कि सात सेंटीमीटर ऊंचाई का कोई ऑब्जेक्ट है, सात सेंटीमीटर ऊंचाई का कोई ऑब्जेक्ट, यानी कि एच की वैल्यू दे दिया हमें सात सेंटीमीटर, एच क्या था, ऑब्जेक्ट की ऊंचाई, ये दे दिया। कन्वर्जिंग Mirror, अच्छा कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग Mirror क्या होता है, आप देखिए कन्वर्जिंग Mirror जिसको हिंदी में बोलते हैं अभिसारी, क्या बोलते हैं इसको, अभिसारी या फिर कन्वर्जिंग Mirror, जो कि किरणों को कन्वर्ज करता है, यानी कि एक पॉइंट पे फोकस करता है। और ये काम कौन करता है, आप खुद सोचिए, ये वाला करेगा कि ये वाला करेगा, ठीक है, इसके बाहर की साइड। ये था हमारा अवतल दर्पण और ये था उत्तल दर्पण, ठीक। तो अवतल दर्पण क्या कर रहा था, यहाँ से टकरा के सारी किरणें एक जगह पे फोकस कर रहा था। फोकस करने का काम ये था, हमने जब इसका यूज़ देखा था लाइट टॉर्च वगैरह में लगाते तो इसलिए लगाते क्योंकि ये क्या कर रहा था, कन्वर्ज कर रहा था। तो converging mirror, mirror converging mirror, देखिए कन्वर्जिंग Lens अगर पूछे तब वो अलग हो जाएगा हमारा आंसर, वो आगे देखेंगे हम। लेकिन अगर कन्वर्जिंग Mirror पूछे यानी कि अभिसारी दर्पण पूछे तो वो होता है हमारा अवतल दर्पण, यानी कि कॉनकेव Mirror, कॉनकेव Mirror को ही बोलते हैं कन्वर्जिंग Mirror. ओके, और डाइवर्जिंग या फिर अपसारी, डाइवर्जिंग या फिर अपसारी बोले तब वो होता है हमारा कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल दर्पण, ठीक है। ये दोनों भी आपको पॉइंट नोट कर लेना है, ठीक। तो Mirror कौन सा हो गया हमारा, अवतल दर्पण हो गया, ठीक है। इससे सत्ताईस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है, ओके, इससे सत्ताईस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। और इसका जो focal length है Mirror का वो है अठारह सेंटीमीटर, अठारह सेंटीमीटर focal length है। Okay, at which distance from the mirror should be the screen be place in the order to obtain sharp image, यानी कि हमसे पूछा गया है कि एक स्क्रीन रखना है हमने, पर्दे को रखना है, तो किस दूरी पर रखें कि हमें इमेज प्राप्त हो जाए। तो हमसे सिंपली क्या पूछा गया है, वी, कि वी बताओ, वी, वी मतलब कि इमेज की दूरी पूछी गई है कि पर्दे को कहाँ पे लगाएँ जो इमेज प्राप्त हो जाए हमें, ठीक। तो सबसे पहले क्या करना है, एक्सट्रैक्ट करना है डेटा को कि क्या क्या दे रखा है। हमें दे रखा है एच, एच दे रखा है सात सेंटीमीटर, ठीक। और उसके आगे भी क्वेश्चन था कि also find size and nature of image, ठीक है, साइज भी और नेचर भी, ये भी कर देंगे फाइंड, ठीक है। तो एच दे रखा हमें, एच, एच लिख दिया हमने, ठीक, यहाँ पे लिख दिया एच, ओके। और देखिए यू दे रखा था, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस दे रखा था मेरे से कितना है, ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, और इसको क्या लेंगे हमेशा माइनस में लेंगे, तो माइनस में ले लिया।
ओके, और क्या दे रखा है, focal length दे रखा है, स्मॉल एफ, स्मॉल एफ दे रखा है, और ये कितना दे रखा है, अठारह दे रखा है, अठारह। अभी यहाँ पे माइनस क्यों लिया मैंने, सोचो क्यों लिया, क्योंकि ये कौन सा दर्पण है, अवतल दर्पण है। ओके, कॉनकेव मिरर, और कॉनकेव मिरर, मिरर की फोकस दूरी क्या होती है, नेगेटिव होती है, ठीक है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे नेगेटिव लिया। ओके, समझ में आ गया। तो हमें निकालना है वी, तो हम लगा देंगे इसमें mirror formula. Mirror formula क्या होता है, one by F is equal to one by U plus one by V. One by F कितना है, one by minus eighteen is equal to one by minus twenty seven plus इतना। इसको इधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का, ओके, यानी वन बाई वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक बटे सत्ताईस में से एक बटे अठारह घटाएंगे, ठीक है। तो एलसीएम लीजिए, एलसीएम कितना हो गया, चौवन, दो बार में गया और अठारह से तीन बार में गया, तो कितना आ जाएगा, minus one by, minus one by fifty four is equal to one by V की वैल्यू थी है। अब हमें तो वी की चाहिए, वन बाई वी की थोड़ी, तो इसको पलट देंगे, इसको पलटेंगे तो ये भी पलट जाएगा, यानी कि वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस चौवन। ओके, माइनस चौवन आ गई वी की वैल्यू, ठीक। हमसे ये पूछा गया था कि स्क्रीन को कहाँ लगाया जाए, तो माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर दूर लगाना चाहिए मिरर से। ओके, इसके आगे हमसे और भी कुछ पूछा गया था कि also find the size and nature of image. Okay, size, अब साइज पता करने के लिए क्या करेंगे, यानी एच डैश पता करना है। एच डैश पता हो सकता है, जरूर हो सकता है अगर हम magnification निकाल देंगे तो। एम इज इक्वल टू क्या होता है, माइनस वी बाई यू होता है। ओके, एम निकाल लेते हैं पहले, एम को एम ही रखेंगे, माइनस वी की वैल्यू पता चल गया हमें कितना है, फिफ्टी फोर, माइनस यहाँ रखेंगे तो माइनस माइनस कट जाएगा, तो फिफ्टी फोर। वी की, यू की वैल्यू कितनी थी, यू की वैल्यू थी सत्ताईस, माइनस सत्ताईस, तो सत्ताईस दूनी चौवन, तो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, और ये माइनस ऊपर चल जाएगा तो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस टू। एम की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू आ गई, ठीक है। अब यहीं से हम सब कुछ बता सकते हैं कि माइनस टू है, माइनस का साइन है, इसका मतलब इमेज कैसा है, रियल इमेज है। रियल इमेज कैसा होता है, हमेशा उल्टा बनता है, ये उल्टा हो गया। और ये न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी है, दो, यानी एक से ज़्यादा है। एम की वैल्यू क्या है, एक से ज़्यादा है, एक से ज़्यादा है यानी कि क्या है, बड़ी इमेज बनी होगी। ओके, तो रियल है, इन्वर्टेड है और क्या है, वस्तु से बड़ी है, सब कुछ बता दिया हमने इसमें। ओके, तो इस प्रकार से आपको सॉल्व करनी न्यूमेरिकल। इस चैनल पे एक वीडियो भी मिल जाएगी आपको, मिरर, ऐसे डालना mirror, mirror slash lens by sci-co, आपको एक वीडियो मिल जाएगी, आपको उस वीडियो को देख लेना है, उसमें मैंने सब कुछ क्लियर कर रखा है और न्यूमेरिकल भी करवाया है, तो, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं अच्छे से समझने के लिए, ठीक। अब आगे देखते हैं, एक और क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि magnification and focal length of plane mirror. Plane mirror का पूछा गया है कि magnification यानी आवर्धन और focal length कैसा होता है। तो focal length देखिए, focal length कितना होता है इसका, इन्फिनिटी होता है, focal length इन्फिनिटी होता है इसका। और जो magnification होता है वो तो हमने पहले भी देख लिया था, कितना होता है, प्लस वन होता है। focal length कितना होता है, इन्फिनिटी यानी अनंत।
ओके, एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि what is a regular and diffuse reflection. Regular reflection और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन के बारे में पूछा गया कि ये दोनों होते क्या हैं। तो, तो देखिए रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है, the kind of reflection in which reflected ray are parallel to each other, यानी कि ऐसा रिफ्लेक्शन जिसमें रिफ्लेक्ट परावर्तन के बाद जो किरणें हैं वो एक दूसरे की पैरेलल हो जाएगी। देखिए ये कोई रिफ्लेक्टेड सरफेस था, यहाँ से एक किरण आई टकरा के ऐसी चली गई, फिर दूसरी आई टकरा के ऐसी चली गई। अब ये जो टकराने के बाद ये दोनों एक दूसरे के हो गई पैरेलल, तो इस प्रकार का अगर होता है रिफ्लेक्शन तो उसी को बोलते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। ओके, और देखिए और रेगुलर रिफ्लेक्शन किसमें होता है, regular reflection occur through smooth surface. ऐसा रिफ्लेक्टर जिसकी सरफेस कैसी हो, स्मूथ हो, तो उसी में होगा ये इस प्रकार का regular reflector. Okay, diffuse reflection, diffuse reflection a kind of reflection in which reflected split in different direction, यानी इसमें क्या होता है, रिफ्लेक्टर सतह ऐसी होती है, खुरदरी होती है, यानी रफ सरफेस होती है, स्मूथ नहीं होती। तो इसमें ऐसा होगा तो क्या होगा, जाहिर सी बात है अगर कोई रे आएगी टकरा के ये इस साइड चल जाएगी, ये आएगी इस टकरा के इस साइड चल जाएगी, ये इधर ये इधर, यानी कोई भी पैरेलल नहीं होगी टकराने के बाद। तो इसको क्या बोलते हैं, डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। ओके, तो ये भी पूछा जा सकता है, पूछा तो नहीं गया आज तक। ओके, अब आगे देखिए एक चीज़ बता देता हूँ मैं आपको कि जब आप प्लेन Mirror के सामने खड़े होंगे तो आपका जो इमेज होगा वो सेम साइज़ का बनेगा। ओके, जब आप उत्तल दर्पण यानी कॉन्वेक्स Mirror के सामने खड़े होंगे तो आपका इमेज कैसा बनेगा, छोटा बनेगा। ओके, और जब आप कॉन्केव Mirror के सामने खड़े होंगे तो आपका इमेज बड़ा भी बन सकता है, छोटा भी बन सकता है, सेम साइज का भी बन सकता है। ठीक है, क्या बोला एक बार और सुनिए, प्लेन Mirror के सामने आपकी इमेज सेम साइज की बनती है, कॉन कॉन्वेक्स Mirror के सामने आपकी जो इमेज है वो हमेशा छोटा बनेगा, डिमिनिश्ड बनेगा, पर कॉनकेव Mirror के सामने आपका जो इमेज है वो छोटा भी बन सकता है, बड़ा भी बन सकता है और सेम साइज का भी बन सकता है। ओके, तो ये भी एक पॉइंट था। ओके ओके, तो ये था आपका रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन यहीं पे खत्म होता है। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो आएगी रिफ्रैक्शन यानी कि अपवर्तन। तो नेक्स्ट वीडियो में अपवर्तन को देखेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। कमेंट के माध्यम से आप जरूर बताएंगे ये वीडियो आपको कैसे लगी। आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।